हेलो फ्रेंड्स तो आज हम बनाएँगे ये टेस्टी से लड्डू। इन लड्डुओं को आज हम घर में ही मिलने वाले सामानों से झटपट बनाकर तैयार करेंगे और ये खाने में बहुत ही टेस्टी भी होते हैं। रक्षाबंधन आने वाला है और रक्षाबंधन में हम इन लड्डुओं को बनाकर खा सकते हैं। ये घर के ही सामान से बहुत ही आसान तरीके से बनकर तैयार हो जाते हैं। तो चलिए बनाते हैं इन लड्डुओं को। तो इन लड्डुओं को बनाने के लिए आप कोई भी एक कप या कटोरी को मेज़रमेंट के लिए सेट कर लें और फिर सारा मेज़रमेंट आप उसी से ले लें। तो सबसे पहले यहाँ पर हम गैस पर एक कढ़ाई रखेंगे और इसमें हम दो चम्मच घी डालेंगे। यहाँ पर मैंने जिससे हम दाल चावल खाते हैं वही सिंपल वाला चम्मच लिया है और उससे मैंने दो चम्मच घी डाला है और एक कटोरी मैंने मेज़रमेंट के लिए सेट कर ली थी और उसी से मैंने एक कटोरी सूजी ली है। यहाँ पर मैंने बारीक वाली सूजी ली है और सूजी को हमें लो फ्लेम पर लगातार चलाते हुए तीन से चार मिनट के लिए कलर चेंज होने तक भूनना है। सूजी को हम जितने अच्छे से भूनेंगे तो हमारे जो लड्डू हैं वो उतने ही बढ़िया तरीके से बनकर तैयार होंगे। तो यहाँ पर सूजी को भूनते हुए मुझे पाँच मिनट हो गए हैं और सूजी भुन गई है और इसका कलर भी बदल गया है। तो यहाँ पर अब हम कुछ ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। ड्राई फ्रूट्स आप अपनी पसंद से कोई भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर कुछ पिस्ता, बादाम और काजू लिए हैं। साथ ही मैंने थोड़े किशमिश डाले हैं। किशमिश इन लड्डुओं में बहुत ही टेस्टी लगते हैं, तो इन्हें भी हम इसमें डालकर इसी समय पर भून लेंगे, जिससे कि हमें दोबारा से इन्हें भूनने की ज़रूरत ना पड़े और ये इसी में अच्छे से भुनकर तैयार हो जाएँगे। तो इसे भी भूनते हुए एक मिनट हो गया है। अब हम इसमें एक चौथाई कटोरी नारियल का बुरादा डालेंगे। तो नारियल के बुरादे को हम बाद में डालेंगे क्योंकि नारियल का बुरादा जल्दी ही जल जाता है। और साथ ही हम आधी कटोरी चीनी डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने सारा मेज़रमेंट उसी कटोरी से किया था जिससे कि मैंने सूजी ली थी। और इसे भी हम अच्छे से चलाते हुए एक मिनट के लिए भून लेंगे। तो मिश्रण को भूनते हुए यहाँ पर आठ मिनट हो गए हैं। तो अब हम यहाँ पर इसमें मलाई डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर आज किसी भी मिल्क पाउडर या मावे का इस्तेमाल नहीं किया है। इसे आज हम मलाई से बनाएँगे। तो यहाँ पर आप एक या दो दिन पुरानी मलाई ले लें और इसके बाद इसे मिलाकर अच्छे से सूखने तक पका लेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी मलाई का इस्तेमाल किया है और इसे हमें अच्छे से सुखा लेना है। अगर आप यहाँ पर मलाई नहीं डालना चाहते तो आप यहाँ मलाई की जगह पर दो कटोरी दूध का इस्तेमाल भी कर सकते हैं और इसे अच्छे से हमें सूखने तक पकाना है। मिश्रण अब सूख गया है तो इसे हम निकाल कर ठंडा होने देते हैं। मिश्रण ठंडा हो जाएगा, उसके बाद हम इसमें एक चौथाई चम्मच इलायची का पाउडर डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम इसके लड्डू बना लेंगे। तो लड्डू आप अपनी पसंद से छोटे या बड़े जैसे आपको पसंद हो वैसे बना लें। तो ये suji ke Laddu बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाते हैं और साथ ही हमारे घर में ही मिलने वाले सामानों से ये लड्डू बन जाते हैं। आप इन लड्डुओं को कभी भी बनाकर खा सकते।
इन सूजी के लड्डुओं को आज हमने बिना चाशनी के बनाकर तैयार किया है और बहुत ही कम सामान में ये लड्डू जल्दी से बनकर तैयार हो जाते हैं। तो लीजिए तैयार हो गए हमारे टेस्टी से ये सूजी के लड्डू। तो इन्हें हम कुछ ड्राई फ्रूट से गार्निश कर देंगे। तो आप अपनी पसंद के किसी भी ड्राई फ्रूट से इसे गार्निश कर सकते हैं। मैंने इसे पिस्ते से गार्निश किया है। और लीजिए तैयार हो गए हमारे टेस्टी से बहुत ही कम सामान में झटपट बनकर तैयार होने वाले ये टेस्टी से सूजी के लड्डू। तो ये लड्डू खाने के साथ साथ हेल्दी भी है और बनाने में बहुत ही आसान है। लड्डू को तोड़कर दिखाती हूँ कि लड्डू कितना सॉफ्ट बनकर तैयार हुआ है। तो।